दिगज एक्टर धर्मेंदर की दूसरी बीवी और एक्ट्रेस हेमा मालनी राजनीती में काफी सक्रिया है। साल 2019 में जब हेमा मालनी ने मतुरा से बीजेपी की ओर से एमपी के लिए चुनाव लड़ा था और जीती भी थी। उस वक्त सरकारी नियमों के तहट जब उन्हें अपनी जायदात का खुलासा करना पड़ा तो उन्होंने खुद को 250 करोड रुपए की जायदात का मालिक बता कि साल 2014 में लोकसभा चुनाव में हेमा मालनी ने खुद को 178 करोड रुपए की संपति का मालिक बताया था पांच वर्षों में उनकी नेट वर्थ 40 प्रतीशत बढ़ गई खबरों की माने तो हेमा जी हर साल 10 करोड रुपए की कमाई करती हैं वहीं उनके बेटे सनी देवल में बताया था कि उन्हें 2017-18 में 63.82 लाक रुपए, 2016-17 में 96.29 लाक रुपए और 2015-16 में 2.25 करोड रुपए की कमाई हुई थी उस वक्त एक्टर के पास 26 लाक तो उनके पतनी पूजा देवल के पास 16 लाक रुपए कैश थे साथ ही उनके पास 1.79 करोड की कार है वहीं सनी ने बताया था कि उनके पास 1.56 करोड की जुएल रिवी है सनी देवल के पास 21 करोड की जमीन है जिसमें एग्रिकल्चर और नॉन एग्रिकल्चर और मुंबई का एक फ्लैट शामिल है इसे साब से हेमा सनी देवल से तीन गुना ज़ादा प्रॉपर्टी की मालकिन है भले ही सनी देवल धर्मिंद्र की पहली पतनी प्रकाश कौर की बेटे हैं लेकिन उनकी हेमा मालने के साथ भी अच्छी बार्णिंग है अपने और सनी के रिष्टे को लेकर हेमा ने कहा था हम दोनों की बीच सुन्दा रिष्टा है हेमा ने कहा था कि राजस्थान में हुए एक्सिडेंट के बाद सनी देवल पहले व्यक्ति थे जो उनके घर मिलने आये थे उन्होंने न सिर्फ हेमा का हाल जाना बलकि डॉक्टर से भी अपडेट लिए सनी की इस बरताव को देख कर पहले तो हेमा खुद हैरान रह गई थी हेमा ने कहा था कि ये दिखाता है कि हम दोरों के बीच कैसा रिष्टा है हेमा ने कहा था कि भले ही सनी दिखाते नहीं लेकिन के और वो सब की करते हैं आपको हमारा ये पैकेज कैसा लगा? कॉमेंट बॉक्स में बताना ना भूले नारी से जुड़ी मोर अपडेट्स के लिए हमारे इंस्टेग्राम को फॉलो, पेस्बुक को लाइक और यूट्यूब चानल सब्सक्राइब करना ना भूले